अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब?
Artlist I O.
उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज हम मिल रहे हैं दो दिन बाद। आज दो दिन बाद मैं अपनी व्लॉगिंग शेयर कर रही हूँ। दो दिन से थोड़ी मसरूफ़ियत थी, टाइम नहीं मिला मुझे। तो आज मैं आपके साथ beauty tips share करने वाली हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत ही अच्छी है। उसको मैंने पहले ख़ुद पे ट्राई किया, उसका रिज़ल्ट देखा, फिर मैंने आपके साथ वो शेयर की है। बहुत अमेजिंग रिज़ल्ट है उसका। तो ये Salar <laughs> घूम रहा है। मेरी फुफ्फो आई थी तो मैं उनको वापस उनके घर छोड़ने के लिए जा रही थी। तो Salar भी खुद ही चल के आया है। <laughs> तो आज मैं अपने घर में बना रही हूँ वेजिटेबल राइस। अनाबिया कह रही थी कि मामा बहुत दिन हो गए हैं, चावल नहीं खाए। हमारे घर में तकरीबन डेली बनते हैं, एक ही दिन कभी कभी मिस होता है और उसे लग रहा था जैसे बहुत दिन हो गए हैं, तो कह रही थी मामा बहुत दिन हो गए हैं चावल नहीं बनाए, तो आज आलू वाले चावल बनाओ। तो फिर थोड़ी सी वेजिटेबल पड़ी हुई थी मेरे पास, शिमला मिर्च, तो मैंने सोचा कि चलो आज वेजिटेबल राइस बनाती हूँ बच्चों के लिए, बल्कि सब के लिए, सबने बहुत पसंद किए थे, जायका बहुत अच्छा था। तो आज मैं आपके साथ एक डाइट प्लान भी शेयर करूँगी जो मैं कि घर में कर रही हूँ। काफ़ी दिन हो गए हैं और मुझे उससे फ़र्क भी महसूस हो रहा है और वो बहुत अच्छा है, उससे बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिल रहा है। जैसे कि पहले भी मैंने आपको बताया था कि मुझसे डाइट नहीं होती है, <laughs> मैं डाइट नहीं कर सकती हूँ, चाय मैं नहीं छोड़ सकती हूँ, चावल भी मैं खा लेती हूँ, तो दही वगैरह भी खा लेती हूँ, तो फिर डाइट में तो ये सब नहीं खाते, तो डाइट मैं नहीं कर सकती हूँ, लेकिन फिर भी इस Qehwa से फ़र्क पड़ रहा है, बहुत अच्छा रिज़ल्ट मुझे मिला है, इसलिए मैं ये आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि इसके साथ डाइट वगैरह की ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर थोड़ी सी एक्सरसाइज़ की जाए तो और अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा इससे। मुझे भी एक्सरसाइज़ का शौक़ है, अच्छी भी लगती है, लेकिन मैं नहीं कर सकती क्योंकि सुबह उठकर अनाबिया को भेजना होता है, फिर सारा दिन टाइम ही नहीं मिलता। जब फ्री होते हैं तो फिर थके होते हैं, फिर दिल नहीं करता, तो इसलिए मैं नहीं कर रही हूँ। वरना एक्सरसाइज़ तो बेस्ट है, इस Qehwa के साथ एक्सरसाइज़ की जाए तो बहुत ही जल्दी आपको और बहुत ही अमेजिंग रिज़ल्ट मिलेगा। तो मैं वेजिटेबल राइस बना रही थी, तो इसमें मैंने घर के मसाले ही यूज़ किए हैं। हम लोग बिरयानी मसाला लेकर आते हैं, खुला वाला, कि वो ओपन एक पाव आधा किलो ऐसे मिलता है, तो उसका दूसरे बिरयानी मसालों से टेस्ट काफ़ी अलग है और बहुत ही अच्छा है। जब मैं घर में वेजिटेबल राइस या कोई भी चने वाले चावल बना रही हूँ, तो चना पुलाव या कुछ भी बना रही हूँ, तो उसमें ये बिरयानी मसाला यूज़ करती हूँ। इसका टेस्ट बहुत अमेजिंग है।
और अगर मैं स्पेशल बिरयानी बना रही हूँ, जैसे कि
चिकन बिरयानी हो गई, मटन बिरयानी हो गई, बीफ बिरयानी हो गई, तो उसके लिए फिर मैं दूसरे मसाला यूज़ करती हूँ शान वालों का। शान वालों का बिरयानी मसाला बहुत ज़बरदस्त है, उसका टेस्ट बहुत अच्छा है। पहले मैं नेशनल यूज़ किया करती थी, लेकिन अभी मैं शान वालों का यूज़ करती हूँ। उसका टेस्ट बहुत अच्छा है, बहुत ज़बरदस्त है। किसी दिन मैं इसकी रेसिपी भी आपके साथ शेयर करूँगी। तय वाली बिरयानी, चिकन हो या बीफ या मटन बिरयानी हो, उसमें एक और मसाला ऐड करते हैं, उससे उसका जायका कराची बिरयानी जैसा आता है, बहुत ही ज़बरदस्त। और ये सीक्रेट है, मैं आपके साथ ये इंशाल्लाह शेयर करूँगी जल्दी ही।
तो यहाँ मैं आपको बताने वाली थी हैंड एंड फुट्स के लिए beauty tips बहुत ही ज़बरदस्त है, ये वाइटनिंग के लिए बहुत ही अच्छा है। तो ये चावलों का आटा था, चावलों का आटे को मैंने अच्छे से छान लिया, बारीक निकाल लिया था। फिर उसके बाद एलोवेरा जेल का एक चम्मच, दो चम्मच मैंने दूध के ऐड किए थे और हाफ़ स्पून मैंने लेमन जूस ऐड किया है और हाफ़ स्पून ही इसमें ग्लिसरीन डालूँगी। तो इसका ये मिक्सचर बहुत ही ज़बरदस्त तैयार हो जाता है, बहुत ही अमेजिंग है ये। अगर आपके पास वाइटनिंग कैप्सूल है तो एक वो भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन उसकी ज़रूरत नहीं है, वो स्किप भी कर सकते हैं। तो मैंने भी ऐड नहीं किया इसमें। तो आप इसको हाथों और पैरों पे लगा कर दस दस या पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दें। उसके बाद पानी लगा के हल्की सी मसाज करके एक दो मिनट तो बस इसको उतार लें, वाश कर लें। तो इसका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा है। ये कम से कम हफ़्ते में दो बार किया करें। तो यहाँ मैं आई हूँ अपनी डाइट के लिए, weight loos करने के लिए मैंने ये एक पैन में पानी डाला है। ये कम से कम दो लीटर पानी है और इसको पकाकर मैंने हाफ़ लीटर करना है। इसके अंदर मैंने एक स्पून सौंफ डाल दी है और एक स्पून ही मैं इसमें ज़ीरा डालूँगी और एक स्पून ही मैं इसमें अजवाइन डालूँगी। तो फिर इसको इतना पकाना है कि ये हाफ़ रह जाए। दो लीटर पानी है और एक लीटर पानी इसको करना है। ये भी उबलेगा, फिर ये पकेगा, तो ये जब हाफ़ हो जाएगा फिर मैं फ्लेम को ऑफ़ कर दूँगी। तो फिर नीम गर्म इसको पीऊँगी। आप खाने से पहले भी पी सकते हैं, लेकिन अगर आप नहीं पी सकते खाने से पहले तो कोई बात नहीं, जब खाना खा लें उसके बाद आप ये qehwa पी सकते हैं। दिन में दो या तीन मरतबा, दो या तीन कप ये ज़रूर पिएँ। जो ज़्यादा अपना weight loos करना चाहते हैं, मैं उसको कह रही हूँ, जो जल्दी फास्ट करना चाहता है। तो मैंने आज लगाई थी अपनी मदर इन लॉ के हैंड पर मेहंदी। ये रात का टाइम था, अंधेरे में लगाई थी क्योंकि सब रूम्स में बेबीज़ सो रहे थे, तो फिर बाहर टीवी लॉन्च में बैठकर लगाई थी। वहाँ इतनी तेज़ रोशनी नहीं थी, नॉर्मल रोशनी में मैंने ये लगाई, लेकिन फिर भी अच्छी लग गई थी। मेरी वीडियो कैसी लगी है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा और अगर अच्छी लगे तो लाइक भी ज़रूर कर दें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।